हेलो एवरीवन मैं हूँ बीना और टैंगी केचन में आपका स्वागत है आज हम पोहा रोल्स बनाएंगे जो के बहुत ही खाने में टेस्टी है उपर से क्रीस्प है और अंदर से सॉफ्ट है वैसे हम रोल्स को फ्राय करके बनाएंगे पर ये खाने पे बिल्कूल चीप-ची वीडियो पसंद आये तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कॉमेंट दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके तो चले हम रोल्स बनाना स्टार्ट करते हैं पोहा रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कब पोहा, पोहा अब जाड़े या पतले किसी प्रकार के पोहा यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पे जड़े पोह का इस्समाल किया है तीन उबले हुए आलू, आलू को मैंने बॉल करके लिया हुआ है एक प्यास, प्यास को मैंने बारे काट के लिया हुआ है आता कब धनिया, धनियाक को मैंने धो के फिर काट के लिया हुआ है एक छुटा चमस लाल मिर्ज पावडर एक छुटा चमस चाट मासाला पावडर नमक हम लएगे स्वात के अनुसार दो हरी मिर्ज और एक छुटा प्रियौ अद्रक का जिसकी पेस्ट मैंने साथ में बनागे ली हुई है तेल हम लेंगे रोल तरने के लिए और दो बड़ा चमच चावल का आठा तो चलिए हम रोल बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम पौहा को पानी से भीगोएंगे तो इसलिए हम पौहा डूबे उतना हम पानी डालके इसे भीगोएंगे मैंने याँ पे तीन कब पानी डालके पौहा को अच्छी तरह से पानी में भीगो के रखा है अब इसे हम तीन मिनट तक पानी में ऐसे छोड़ देंगे तीन मिनिट हो गए है अब पोहे को हम ऐसे करके थोड़ा सा पानी से दोलेंगे और अब हम पोहां में से पानी को अलब करेंगे इसके लिए हम किसी छनी में पोहे को डाल देंगे और पूरा पानी है उससे हम निकाल देंगे अब पोहा मेंसे हम पूरा एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल लेंगे अगर आप चाहे तो चमच की सायता से भी इसे पानी निकाल सकते हैं पर मैंने यहाँ पे हाथ की सायता से पानी पूरा निकाल दिया है पोहा हमें बिल्कुल ड्राय चाहिए इसमें अगर पानी होगा तो कटलेट है वो ज्यादा रोल में ज्यादा तेल चला जाएगा तो इससे हम पूरा ढ्रायक बनाएंगे मैंने यहाँ पे बॉल की हुए आलू को अच्छी तरह से स्मेश करके लिया हुआ है इसे हम बिल्कुल इसमें गुटली नार है इस प्रकार से अच्छी तरह से स्मेश करेंगे अब हमने भीगोए हुए पोहे को इसमें डालेंगे अब इसमें हम काटा हुए प्याच डालेंगे प्याज आप अगर आप ना पसंद करें तो इसे आप ना डाले लाल मिर्ज पावडर, चाट मसाला, अद्रक और हरी मिर्ज की पेस्ट, चावल का आटा चावल का आटा डालने से इसमें बाइंडिंग आ जाएगा और ये रोल है वो काफी क्रिस्पी बनता है काटा हुआ धनिया, नमक हम लाल डालेंगे स्वादन, सबको हम अच्छी तरह से हिलाएंगे ताकि मसाले है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए डो बनके तयार है, अब डो में से हम रोल का शेप देंगे, रोल का शेप देने के लिए बड़ी निमूग साइस का हम डो लेंगे और पहले इससे ऐसा गोल बना के दो हाथों में बीच में ऐसा सिलिंड्रिकल शेप में इससे तयार करेंगे और फी दोनों साइट से ऐसा रोल जैसा बना के हम देखिए इस प्रकार का शेप करके तयार करेंगे तो अब इसे हम प्लेट में रख देंगे अभी मैं आपको एक और दिखाती हूँ मैंने बड़ा निम्बू साइस का डो लिया है दो हाथों में रखके मैंने ऐसे रोल जैसा शेप दिया है और अब देखिए रोल है वो तयार है तो रोल को हम प्लेट में रखेंगे इस प्रकार से हम सारे रोल बना के तयार करेंगे सारे रोल मैंने बना के तयार कर दिया है मैंने तेल को पहले से कड़ाई में डालके गरम करने के लिए रख दिया था तेल है वो गरम हो गया है तेल को चेक करने के लिए हम थोड़ा सा मिच्रन लएगे और उसे कड़ाई के अंदर डालेंगे देखिए तूरंती उपर आ गया है और इसमें बबल्स भी आने लगे तो जिसका फ्लेम हम मीडियम करेंगे अब इसमें हम रोल को फ्राइ करने के लिए पेल के अंदर डालेंगे रोल को हम क्रिस्प होने तक इसे फ्राइ करेंगे इसे हम चेक करेंगे रोल्स है वो अच्छी तरह से फ्राई हो रहा है इसे और हम क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे रोल्स को हम चेक करेंगे रोल्स है वो बिल्कुल क्रिस्प बनके तयार है तो अभी रोल्स को हम निकालेंगे बागी बच्चे वे रोल्स को आप फ्राय काने के लिए डाल देंगे रोल्स को मैंने फ्राय करके तयार कर दिया है रोल्स को मैंने टॉमेटों को एचप के साथ सौर किया है बहुती टेस्टी रोल्स बनके तयार हुए है अंदर से soft और उपर से crisp बने हैं तो आप इस recipe को घर पर जरूरा कीजिए और मुझे comment में feedback दीजिए कि आपको यह मैंनी recipe कैसी लगए अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को like कीजिए share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबारा आप फिर मिलेंगे तब तेक लिए thank you, bye